हेलो गाइस, जैसे कि आप सब जानते हैं, मेरा नाम RAHAT UZEB है और मैं फर्स्ट ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट हूँ यूसीएमएस में। तो आज जो डेट है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वो एट फैब है और पेपर जो होगा वो सेवन मई को होगा। तो अब जो आपके पास तीन महीने बचे हुए थे या जो राउंड ओवर करके नाइन्टी डेज़ आ रहे थे, उसमें सब एक दिन कम हो चुका है। बहुत सारे बच्चे कह भी रहे थे कि भैया कोई स्ट्रेटजीज वगैरह स्ट्रेटजी वगैरह आप बता दीजिए ताकि हम सही तरीके से मतलब तैयारी वगैरह कर सकें। तो देखो, उसके लिए मैं ये बात कहूँगा जो मैंने अपने सबसे शुरू की वीडियो में कुछ बात बताई थी कि देखो, जैसे हर पेशेंट की कंडीशन अलग होती है, हर किसी के लिए दवाई अलग होती है, उसी तरीके से हर किसी के लिए भी जो स्ट्रेटजीज़ वगैरह होंगी वो भी अलग अलग होंगी। अलग अलग क्यों होंगी? क्योंकि देखो, हर किसी के वीक पॉइंट्स जो होंगे वो अलग होंगे, हर किसी के स्ट्रॉन्ग चैप्टर अलग होंगे, वीक चैप्टर जो होंगे वो अलग होंगे, किसी के ज़्यादा चैप्टर तैयार हुए होंगे, किसी के कम चैप्टर तैयार हुए होंगे। तो अगर मैं कोई एक फॉर्मेट बना के दे भी दूँ तो वो सबके ऊपर वैलिड नहीं होगा, बहुत कम बच्चे ही उसको, मतलब बहुत कम बच्चों के ऊपर ही वो वैलिड होगा। तो कोई भी एक स्ट्रेटजी मतलब सबके लिए वैलिड नहीं होगी, लेकिन कुछ डायरेक्शंस हैं जिसको सब बच्चे फॉलो कर सकते हैं। अब वो डायरेक्शन के बारे में मैं बात करता हूँ तो देखो, उनमें से एक डायरेक्शन ये है कि आप कम से कम कम से कम पेपर से पचास दिन पहले अपना सिलेबस कंप्लीट कर लें। मतलब ये तो कंपलसरी है, पैंतालीस या पचास दिन, इससे ज़्यादा कम दिन नहीं होने चाहिए। इससे पहले आप अपना सिलेबस कवर कर लें। फिर और उसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा कि आप कम से कम कम से कम तीन बार अपना, कम से कम तीन बार अपना सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट करके रिवाइज़ करना, बहुत सारे टेस्ट देना। मेजर टेस्ट मेजर टेस्ट की बात करते हैं तो कम से कम से कम दस देना, और उन दस में से भी जो चार हो, मतलब मिनिमम बता रहा हूँ मैं, दस देना, दस से ज़्यादा तो दे सकते हो, देने में कोई बुराई नहीं है अगर टाइम है तो। तो उन दस में से भी अगर तुम मिनिमम दस दे रहे हो तो चार टेस्ट जो होने चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ नीट के पिछले साल के पेपर होने चाहिए। ट्वेंटी टू के, ट्वेंटी वन में दो पेपर हुआ, ट्वेंटी में भी दो पेपर हुए, तो ये पिछले साल के चार पेपर एज इट इज़ आपको सॉल्व करने हैं। मैंने भी अपने टाइम पे सॉल्व करे थे। उसके अलावा जो छः बाकी के बचे हुए वो आप जो भी टेस्ट सीरीज जो भी आपको कंफर्टेबल है वहाँ से आप उसे दे सकते हैं, जो भी आप अफोर्ड कर सकते हो। वैसे aakash की टेस्ट सीरीज जो होती है वो ज़्यादा बेटर होती है, ठीक है। तो देखो, अब थोड़ा मतलब टाइम भी थोड़ा सा लिमिटेड है, तो रिवीजन करते वक्त कुछ कुछ एक क्वेश्चन का पैटर्न होता है, मतलब ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली बात होती है डायरेक्शन के नज़रिए से कि क्वेश्चन कौन से लगाने हैं रिवीजन के टाइम पे, कि मतलब फास्ट रिवीजन करना है, थोड़ा सा टाइम भी बचाना है और क्वेश्चन भी लगाने हैं। तो देखो, सारे मॉड्यूल तो आप नहीं लगा पाओगे क्योंकि उस मतलब कॉमन सी बात है, कैसे लगा सकते हो आप, नहीं लगा पाओगे। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन का आप ओरिएंटेशन रखना है, सबसे पहले आप अपने पी वाई क्यूज़ लगाना, उसके बाद N C E R T example वाले क्वेश्चन लगाना, और जो मॉड्यूल में क्वेश्चन आपसे बार बार गलत हुए हुए होंगे करते वक्त, या जो आपने स्पेशल क्वेश्चन पे स्टार मार्क लगाए थे उन क्वेश्चन को सॉल्व करना। ये नोट्स में जो अगर आपके क्वेश्चन स्पेशल वाले हैं, कुछ अच्छे हैं, जैसे कि बहुत सारे बच्चे करते हैं, मैं भी करता था, जो क्वेश्चन मुझसे गलत हो जाते थे मॉड्यूल करते वक्त तो मैं उस पर स्टार मार्क लगा देता था, ताकि बाद में रिवीजन के टाइम पे सिर्फ और सिर्फ मैं अपने गलत क्वेश्चन को ही प्रैक्टिस करूँ और दूसरे क्वेश्चन को प्रैक्टिस ना करूँ, अपना टाइम बचाऊँ। तो वो चीज़ भी थोड़ा सा कर लेना, ठीक है। और इसके अलावा रिविज़न हो गया, टेस्ट सीरीज़ हो गई, एनसीईआरटी पे फोकस करना। इस टाइम आके बच्चे, बहुत बच्चे कंफ्यूज होंगे। सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पहले से नोट्स पढ़ते हुए आ रहे होंगे, अब वो लास्ट में आके कंफ्यूज होंगे कि भैया नोट्स पढ़ें या फिर एनसीईआरटी पढ़ें। तो देखो, मैं तो यही कहूँगा बायो के लिए तो सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पर ही फोकस रखना। एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं, सिर्फ एनसीईआरटी पढ़कर ही आपका काम चल जाएगा। बाकी अच्छे से मेहनत करो, अभी बहुत सारा टाइम है, इतना टाइम है कि आपकी पूरी कंडीशन चेंज हो सकती है। अगर मार्क्स कम आ रहे हैं तो वो बढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं। अगर ज़्यादा आ रहे हैं तो वो कम भी हो सकते हैं। अगर आप थोड़ी सी भी लीनियंसी कर दोगे, कम पढ़ाई करोगे, थोड़ा सा लीनियंट हो जाओगे, वैसे ये टाइम है नहीं, ठीक। तो बेस्ट ऑफ लक, अभी बहुत टाइम है, बहुत सारी चीज़ें संभल सकती हैं, कोशिश करो संभालने के लिए, ठीक। बाकी मैंने एक प्रोग्राम भी शुरू कर रखा है पेड मेंटरशिप वाला, वो सिर्फ मैंने अभी सिर्फ कैप्शन में ही बताया था, तो मैंने किसी वीडियो में उसका मतलब डिस्क्लोजर नहीं करा था, तो मैं वो कर देता हूँ कि अगर किसी को कोई इंटरेस्टेड हो तो वो टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर सकता है। यूज़र नेम मेरा RAHAT UZEB two one seven ये है, ठीक है। तो ठीक है गाइज, बाय।